हाय, उम्मीद करते हैं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। देखिए 2024 में जिन्होंने मैट्रिक जो है फर्स्ट डिवीजन से पास किया हुआ है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से क्यों ना आते हों, लड़का या फिर लड़की हैं, उनको जो है दस रुपये की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। इसके साथ ही साथ कोई अगर एस सी एस टी से लड़का या फिर लड़की है और वो जो है सेकेंड डिवीजन से भी मैट्रिक पास किया हुआ है, तो उसको जो है आठ हज़ार रुपये की प्रोत्साहन राशि देने के लिए जो ऑनलाइन आवेदन फॉर्म है पंद्रह अप्रैल से ही शुरू किए गए हैं। लेकिन इसमें जो है काफ़ी सारे समस्या आपको देखने को मिल रहा था, लेकिन अभी जो है पूरी तरह से समस्या खत्म हो गया है। आप जो है पूरी तरह से फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। फॉर्म भरते समय जो है काफ़ी सारे लोग गलतियां कर रहे हैं, जो गलतियां उनको फ्यूचर में प्रॉब्लम करेगा, उनको पैसे नहीं मिलेंगे। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपको जो है किस तरह से स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को भरना है और कौन-कौन से चीज़ों पे आपको ध्यान देना है जो आगे चल के आपको परेशान ना करे। तो प्लीज़ वीडियो शुरू से अंत तक लेकर जरूर देखेंगे और वीडियो थोड़ा सा अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, क्योंकि आपका एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवेट करता है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं।
आ, सबसे पहले आप अपने कंप्यूटर के ब्राउज़र में मेधा सॉफ्ट सर्च करेंगे बिहार लगाकर, तो आपके सामने ये वाला जो है पोर्टल देखने को मिलेगा। हालांकि इसका लिंक हमने नीचे उपलब्ध करवा दिया हुआ है, वहाँ से भी क्लिक करके आ सकते हैं। इसको यहाँ से ओपन कर लेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं कि मुख्यमंत्री बालक बालिका दसवीं पास जो प्रोत्साहन योजना है उसके लिए यहाँ पे लिंक एक्टिव कर दिया गया है। पंद्रह अप्रैल से लेकर जो है पंद्रह मई के बीच में अपना फॉर्म को भर सकते हैं। हो सकता है कि उसके बाद आपको मौका ना मिले, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले तो ध्यान रखिएगा आपका जो भी बैंक खाता है वो आधार सीडेड होनी चाहिए, तो आप वो करवा लीजिएगा, नहीं होगा तो कैसे चेक करना होता है उसके लिए भी हमने अलग वीडियो बनाया हुआ है, उसको आप चेकआउट कर सकते हैं। इसमें जो है कुछ स्टेप होते हैं, यानी कि सबसे पहले जो है आपको अप्लाई करना होता है, फिर डिपार्टमेंट के द्वारा जो है आपका बैंक वेरिफिकेशन किया जाता है, उसके बाद आपको लॉगिन आईडी मिलता है जिससे लॉगिन करके जो है फाइनलाइज करना होता है, और उसके बाद आपका पेमेंट आपके खाते तक जाता है, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि आपको जो है फॉर्म कैसे भरना है। तो यहाँ पे फॉर्म भरने का जो लिंक है आपको देखने को मिलेगा Apply Online, इस पर आपको क्लिक करना है, ठीक है। क्लिक करने के बाद कुछ यहाँ पे स्टेप हैं जिस स्टेप में आपको फॉर्म को भरना होगा। जैसे कि सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, डिपार्टमेंट वेरिफिकेशन होगा, फाइनलाइजेशन करेंगे, उसके बाद आपका जो पेमेंट है आपके खाते में ट्रांसफ़र की जाएगी। तो यहाँ पे आपको डिक्लेरेशन देना है, तो इसको टिक करना है और टिक करने के बाद कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके सामने रजिस्ट्रेशन फॉर्म खुल जाएगा। सबसे पहले डिस्ट्रिक्ट का नेम बताना है कि आपने जो है कौन से डिस्ट्रिक्ट से अपना मैट्रिक पास किया हुआ है। फिर यहाँ पे अपना रजिस्ट्रेशन नंबर लिखेंगे जो कि आपके एडमिट कार्ड या फिर आपका जो भी ऑनलाइन आपने रिजल्ट चेक किया हुआ है मार्कशीट पे, उस पर आपको देखने को मिल जाएगा। फिर यहाँ पे दसवीं के सर्टिफिकेट के अनुसार स्टूडेंट का नेम लिखेंगे, उनका डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, फादर और मदर का नेम लिखेंगे। दसवीं में उनका जो है कितना अंक प्राप्त हुआ है ध्यान रखिएगा तीन सौ प्लस होगा तभी जो आपको लाभ मिलेगा। हालांकि एस सी एस टी को सेकेंड डिवीजन मिलता है तो दो सौ पच्चीस से ऊपर होगा तो उनको बेनिफिट मिलेगा।
यहाँ पे डिवीज़न आप बताएंगे कौन से डिवीज़न से अपने पास किया हुआ है, कैटेगरी यहाँ पे बता देंगे, ठीक है। उसके बाद अपना रोल नंबर यहाँ पे डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पे मैरिड में आपको नो ही रहने देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको मोबाइल वेरिफिकेशन करना है, तो सबसे पहले एक मोबाइल नंबर यहाँ पे डालेंगे, वेरीफाई विथ ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही वेरीफाई के बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ओटीपी जाएगा, ठीक है। तो ओटीपी आपको यहाँ पे डालना है और मोबाइल ओटीपी वेरीफाई के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो मोबाइल नंबर है इस तरह से वेरीफाई हो जाएगा। उसके बाद एक अल्टरनेटिव मोबाइल नंबर भी आपको वेरीफाई करना होगा, जो कि आपके घर में किसी का हो सकता है, आपके मम्मी पापा, चाचा चाची या फिर किसी का भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं और उसको भी आप यहाँ पे डालकर ओटीपी के थ्रू वेरीफाई करेंगे। फिर यहाँ पे अपना जो ईमेल आईडी है उसको भी आपको वेरीफाई करना होगा, तो ईमेल आईडी यहाँ पे डालेंगे, वेरीफाई विथ ओटीपी के बटन पर क्लिक करेंगे तो इस पर भी ओटीपी जाएगा, इसको भी वेरीफाई कर लेना है। तो इस तरह से मोबाइल जिस तरह से पहला वाला वेरीफाई हुआ है इस तरह से दोनों वेरीफाई हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका जो है आधार वेरिफिकेशन किया जाएगा, जिसमें आपके आधार कार्ड पे जो भी नेम है वो नेम आपको बतानी है, यहाँ पे जेंडर जो है आपको बतानी होगी। फिर यहाँ पे अपना जो है आधार नंबर का यहाँ पे जो भी जानकारी है, जैसे कि आपका आधार कार्ड नंबर बारह डिजिट का होता है वो आपको डालनी है। फिर आपके आधार कार्ड पे जो है डेट ऑफ बर्थ क्या है वो आपको बतानी है। ध्यान रखिएगा आपके आधार कार्ड पे जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो आपके मैट्रिक के सर्टिफिकेट पे होनी चाहिए। अगर कुछ भिन्नता है तो मैट्रिक के सर्टिफिकेट के अनुसार अपना जो आधार कार्ड है उसको जरूर सुधार करवा लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपको जो है एक कैप्चा देखने को मिलेगा, इस कैप्चा को यहाँ पे फिल करेंगे और इसको यहाँ पे वेरीफाई आधार के बटन पे क्लिक करेंगे ना, तो इस तरह से आपका जो आधार है वेरिफिकेशन यहाँ पे कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपका आधार वेरीफाई नहीं हो रहा है तो आप एक बार सही से अपना जो है नाम, डेट ऑफ बर्थ डालकर जरूर चेक करेंगे, आपका जो आधार है इस तरह से वेरीफाई हो जाएगा। आधार वेरिफिकेशन कंप्लीट होने के बाद यहाँ पे अपना जो है कैप्चा कोड को डालेंगे, प्रीव्यू के बटन पर क्लिक करेंगे। अब आपके सामने जो है पूरा प्रीव्यू यहाँ पे देखने को मिलेगा, जिसको आप चेकआउट कर लेना कि आपने जो भी जानकारी दिया हुआ है वो जानकारी सही है कि नहीं है। उसके बाद यहाँ पे जो है दो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है। पहला जो है मैट्रिक का जो मार्कशीट है वो आपको अपलोड करना है। ध्यान रखेंगे अभी आपको मैट्रिक का मार्कशीट नहीं मिला होगा तो नेट से आपने जो डाउनलोड किया हुआ है उसको भी आप अपलोड कर सकते हैं। अगर मिल गया है तो आप उसको ही अपलोड करेंगे जो आपका ओरिजिनल स्कूल से मिला हुआ है। चार सौ के बी से कम होनी चाहिए और पीडीएफ फॉर्मेट में होना चाहिए। आप यहाँ पे चूज फाइल के बटन पर क्लिक करके इसको अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे जो है आधार कार्ड का जो पीछे का और आगे का फोटो कॉपी होता है, मतलब कि उसको सबसे पहले फोटो कॉपी करवा लेंगे और उसके बाद स्कैन करके यहाँ पे अपलोड कर देंगे। इसका भी साइज चार सौ के बी और पीडीएफ में होनी चाहिए। आप इजीली जो है जेपीजी टू पीडीएफ करके जो है आप यहाँ पे पीडीएफ में कन्वर्ट कर सकते हैं और इसको यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो चूज फाइल के बटन पर क्लिक करेंगे, इसको अपलोड करेंगे, फिर इसको अपलोड करेंगे। उसके बाद रजिस्टर हेयर के बटन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही रजिस्टर हेयर के बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका जो रजिस्ट्रेशन है यहाँ पे सक्सेसफुल कंप्लीट हो जाएगा। तो इसको जो है प्रिंट करके आप अपने पास सुरक्षित रख लेंगे। आपका जो है फॉर्म यहाँ पे फिलअप हो चुका है। अब क्या होगा कि आपका जो है अकाउंट और जो भी आपने जानकारी दिया हुआ है वो वेरीफाई किया जाएगा। फिर आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा, जिससे लॉगिन करके समय समय पे आपको जो है फॉर्म को फाइनलाइज करना होगा। जैसे ही फॉर्म को भर देते हैं तो क्या होगा कि आपका जो है डिपार्टमेंट एंड बैंक वेरिफिकेशन होगा। उसके बाद आपको जो है एक यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा, जिसके बाद लॉगिन करके जो है फॉर्म को फाइनलाइज करना होगा।
तो उसके लिए हम अलग से वीडियो लाएंगे कि आपको जो है किस तरह से फाइनलाइज करना है। अब यहाँ पे हम बात कर लेते हैं कि आप अपने एप्लीकेशन का जो स्टेटस है वो कैसे चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अभी ये काम नहीं कर रहा है, लेकिन कुछ समय के बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे तो ये काम करेगा। तो आपको जो है अपना रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा जो कि आपके एडमिट कार्ड पे दिया गया है, और जैसे ही क्लिक के बटन पर क्लिक करेंगे तो इस तरह से आपका जो है करेंट स्टेटस यहाँ पे देखने को मिलेगा। इसमें जो भी ये सारे चीज़ दिखा रहे हैं ये वेरीफाई हो जाने के बाद ही आपको यूजर आईडी पासवर्ड मिलेगा, जिसके बाद लॉगिन करके केवल आपको फॉर्म को फाइनलाइज करना होगा। तो इस तरह से जो है फॉर्म को भरना है और समय समय पे अपने करेंट जो स्टेटस है चेक करते रहेंगे। जिस तरह से आधार वेरीफाई हो गया है, डीओबी कैटेगरी वेरीफाई हो गया है, उस तरह से सभी यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा। तब आपको यूजर आईडी पासवर्ड आपके जो भी रजिस्टर्ड नंबर है उस पर सेंड कर दिया जाएगा, जिसके बाद आपको जाकर लास्ट में उससे लॉगिन करके फाइनलाइज करना होगा।
तो जैसे कि आपने देखा कि मैंने जो है स्टेप बाय स्टेप आपको जानकारी क्लियर करके बता दिया कि इस तरह से फॉर्म को भरना है। ध्यान रखिएगा, आपके मैट्रिक के सर्टिफिकेट पे जो भी आपका आधार कार्ड है, नेम है, फादर नेम है, वही आपका जो है आधार कार्ड पे भी होनी चाहिए, जिससे आपको आगे चल के किसी प्रकार की समस्या ना हो। साथ ही साथ आपका जो आधार कार्ड है वो जो भी बैंक है उससे लिंक होना चाहिए, यानी कि आधार सीडेड होनी चाहिए, तभी जो है पैसे आपको मिलेंगे, क्योंकि फॉर्म भरते समय कहीं भी आपसे अकाउंट नंबर नहीं मांगा जा रहा है। जो भी आपका आधार सीडेड बैंक खाता होगा उसमें ही पैसे आपको ट्रांसफर की जाएगी। फिर भी आपके मन में किसी प्रकार का कोई सवाल होगा इस वीडियो से रिलेटेड तो आप हमें नीचे कमेंट्स में कमेंट करके जरूर पूछ लेना। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।